हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। अपने हाथ की वीडियो बनवाने के लिए या फिर फ़ोन कंसल्टेशन लेने के लिए आप स्क्रीन पर दिखाए गए मेरे इस नंबर के ज़रिए संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश फॉर्मेशन में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को देखा जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स काफ़ी थिक नज़र आ रही हैं, काफ़ी अच्छी लंबाई में हैं। इनकी बृहस्पति फिंगर यानी गुरु फिंगर को देखा जाए तो यह फिंगर काफ़ी थिक है और बिल्कुल स्ट्रेट नज़र आ रही है। इस तरह की गुरु फिंगर का होना काफ़ी पॉजिटिव माना जाता है। ऐसी गुरु फिंगर होने से व्यक्ति की लीडरशिप क्वालिटीज़ काफ़ी अच्छी रहती हैं। ऐसे व्यक्ति ज्ञानवान होते हैं, आध्यात्मिक नेचर के होते हैं और दूसरों को गाइड करने वाली, दूसरों का मार्गदर्शन करने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। अगर हम बात करें इनकी शनि फिंगर की तो आप यहाँ पर देख पाएंगे शनि फिंगर काफ़ी थिक है और बिल्कुल स्ट्रेट यहाँ पर नज़र आ रही है। शनि फिंगर का अच्छी स्थिति में होना दर्शाता है कि ऐसा व्यक्ति काफ़ी मेहनती नेचर का होगा, एक डिसिप्लिन्ड पर्सनैलिटी, एक न्यायप्रिय और अनुशासन प्रिय टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में अच्छी तरक्की कर पाने में भी ऐसे व्यक्ति ज़रूर कामयाब हो जाते हैं। अगर हम बात करें इनकी सूर्य फिंगर की तो आप यहाँ पर देख पाएंगे सूर्य फिंगर लंबाई में इनकी गुरु फिंगर से अधिक नज़र आ रही है। काफ़ी अच्छी लेंथ में यह फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट है। अगर हम यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करें तो आप देख सकते हैं इस फिंगर की जो लंबाई है इस, इनकी तर्जनी से ज़्यादा है और सूर्य फिंगर का ज़्यादा लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि ऐसा व्यक्ति काफ़ी क्रिएटिव नेचर का होगा, काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं। और सूर्य फिंगर जब ज़्यादा लंबी होती है तो ऐसे व्यक्ति एक बहुत अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में भी जीवन में कामयाब रहते हैं। एक आर्टिस्टिक पर्सनैलिटी, क्रिएटिव नेचर और साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति थोड़े रिस्क टेकर होते हैं, जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते और कई बार तो अपनी इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी ऐसे व्यक्ति को रिस्क लेते हुए देखा जा सकता है। ऐसे व्यक्ति कई बार अपने धन को ऐसी जगहों पर लगा देते हैं जहां पर लॉस की संभावनाएं हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज है, म्यूचुअल फंड्स है, मल्टी लेवल मार्केटिंग है। ऐसी चीज़ों की तरफ भी व्यक्ति की रुचि, ऐसे व्यक्ति का रुझान आपको देखने को मिल जाएगा। अगर हम इनकी मरकरी फिंगर को देखें तो इनकी जो मरकरी फिंगर है यहाँ पर अच्छी लंबाई में है, लेकिन लो सेट है। अगर हम फिंगर्स के बिल्कुल नीचे एक लाइन ड्रॉ करें तो आपको कुछ ऐसी एक रेखा बनती हुई नजर आएगी, जिसमें आप देख सकते हैं इनकी सूर्य फिंगर, इनकी शनि फिंगर, इनकी बृहस्पति फिंगर, ये तीनों की तीनों इनकी सबसे छोटी यानी मरकरी फिंगर के मुकाबले काफ़ी ऊपर से शुरू हो रही हैं। ये तीनों फिंगर्स आपको काफ़ी ऊपर से शुरू होती हुई हाई सेट नज़र आएंगी, जबकि मरकरी फिंगर यहाँ पर नीचे से शुरू हो रही है, जिसे हम लो सेट मरकरी फिंगर कहते हैं। इस फिंगर का लो सेट होना व्यक्ति को थोड़ा शाई स्वभाव देता है, थोड़ी हेजिटेशन भरी नेचर आपको ऐसे व्यक्ति की देखने को मिल सकती है। लेकिन यहाँ पर अगर हम लेंथ की बात करें तो इस फिंगर की लंबाई में कमी नहीं है, या फिंगर लेंथ में इनके सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज के बिल्कुल करीब पहुंचती हुई इस तरह की मरकरी फिंगर होने से व्यक्ति के कम्युनिकेशन स्किल्स और ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन आपको स्ट्रॉन्ग देखने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका जो बृहस्पति यानी गुरु माउंट है, यह हिस्सा आपको काफी उठा हुआ नजर आएगा। गुरु पर्वत यह वाला भाग हथेली का, जिनका भी इस तरह से उभरा हुआ होता है, ऐसे व्यक्ति ज्ञानवान होते हैं, काफी अच्छी नॉलेज अपने जीवन में गेन करते हैं और आध्यात्मिक नेचर के होते हैं। धर्म कर्म के कामों में ऐसे व्यक्ति की रुचि आपको देखने को मिलेगी। साथ ही साथ आपको यहाँ पर एक इस तरह की बारीक और जो चंद्र आकार की एक रेखा है वो नजर आएगी। इस तरह की जो एक चंद्र आकार रेखा यहाँ पर बनती है, इसी रेखा को गुरु वलय कहा जाता है। यहाँ पर इस तरह का गुरु वलय बनना व्यक्ति को समाज में काफ़ी अच्छा मान सम्मान और काफ़ी अच्छी प्रतिष्ठा दिलवाता है। ऐसे व्यक्ति बहुत ज्ञानवान होते हैं, दूसरों की मदद करने वाले एक सिंपैथेटिक पर्सनैलिटी के मालिक ऐसे व्यक्ति आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन इस गुरु वलय का बनना व्यक्ति को थोड़ी वैराग्य की भावना भी देता है। ऐसे व्यक्ति थोड़े जीवन में आइसोलेशन पसंद करने वाले होते हैं, थोड़ा अकेलापन भी ऐसे व्यक्ति के जीवन में आपको देखने को मिल सकता है। अगर हम इनके शनि को देखें तो शनि का जो माउंट है यहाँ पर फ्लैट है, शनि रेखा भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है, जिस वजह से जीवन में संघर्ष का सामना भी ऐसे व्यक्ति को काफ़ी करना पड़ता है। अपने जीवन में काफ़ी सारे अप्स एंड डाउन्स का सामना ऐसे व्यक्ति करते हैं। आपको इनकी शनि रेखा यानी भाग्य रेखा दिखाना चाहूँगा। यहाँ पर भाग्य रेखा बहुत अच्छे से शुरू होती हुई, लेकिन आगे चलकर यह रेखा आपको कुछ इस तरह से कमज़ोर पड़ती नजर आएगी। इसके आगे भी यह रेखा मौजूद है, लेकिन यह रेखा आगे चलकर थोड़ी सी यहाँ पर आपको फीकी नजर आएगी, जिसकी वजह से जीवन में उतार चढ़ाव रहते हैं। ऐसे व्यक्ति जीवन में काफ़ी अच्छा धन कमाते ज़रूर हैं, लेकिन उस धन को रोक कर रख पाने में थोड़ी दिक्कतें आती हैं, क्योंकि इनका जो मनी ट्रायंगल का एरिया है वो भी हमें खुला हुआ नजर आ रहा है। आपको दिखाना चाहूँगा थोड़ा क्लोजअप में। मनी ट्रायंगल तीन रेखाओं से बनता है, जिसमें सबसे पहली रेखा भाग्य रेखा ही होती है। यह जो रेखा आप देख सकते हैं, इसी रेखा को फेट लाइन यानी भाग्य रेखा कहा जाता है। और दूसरी रेखा यह वाली जिसको कहा जाता है माइंड की लाइन यानी मरकरी यानी मस्तिष्क रेखा। और तीसरी रेखा जो इन दोनों रेखाओं को मिलाकर एक ट्रायंगल की शेप देती है, उसे कहा जाता है मरकरी लाइन। और यह रेखा यहाँ पर होती है, अगर यह रेखा कुछ इस तरह से मिल जाए तो यह एक कंप्लीट ट्रायंगल बनता है, लेकिन इनकी हथेली में यह ट्रायंगल आपको कुछ इस तरह की हल्की रेखाओं के माध्यम से बनता हुआ नजर आएगा। इस ट्रायंगल का हाथ में बनना ही लकी होता है। जिनके हाथ में यह ट्रायंगल बनता है ऐसे व्यक्ति धन कमाने में कैपेबल होते हैं। लेकिन जब यह ट्रायंगल इस तरह की छोटी-छोटी रेखाओं और फ्रेगमेंट्स से बने तो यह खर्चों की अधिकता को भी दिखाता है। ऐसे व्यक्ति जीवन में काफ़ी अच्छा धन कमाते ज़रूर हैं, लेकिन साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति का धन खर्च भी होता जाता है। लेकिन अगर यह रेखा आगे चलकर कंप्लीट हो जाए, जैसे जो बीच में गैप्स आपको नजर आ रहे हैं, यह गैप्स आगे चलकर आपस में किसी तरह से रेखाओं के जुड़ने से इस तरह से यह कंप्लीट हो जाए, तो ऐसा व्यक्ति धन को ज़्यादा लंबे समय तक रोक कर रख पाने में भी सक्षम बन जाता है। अगर हम बात करें इनके सूर्य पर्वत की, आप यहाँ पर देख पाएंगे, यहाँ पर शनि की भांति इनका सूर्य पर्वत भी हल्का सा फ्लैट है, बहुत ज़्यादा उभरा हुआ सूर्य माउंट नहीं है और लंबी सूर्य रेखा का यहाँ पर अभाव है।
सूर्य रेखा कहाँ होती है? जैसे यह रेखा शनि की रेखा या भाग्य रेखा कहलाती है, क्योंकि यह इस तरह से शनि पर्वत की तरफ़ बढ़ती है। अगर ऐसी ही कोई रेखा नीचे से शुरू होकर यहाँ पर आ जाए, यानी इस हिस्से में सूर्य पर्वत पर पहुँच जाए, तो उस रेखा को सूर्य पर, सूर्य रेखा कहा जाता है। यहाँ पर इस तरह की स्ट्रॉन्ग लाइन का अभाव है, जिस वजह से जीवन में यश की कमी रहती है। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, बदले में कोई इनाम, कोई अप्रिसिएशन नहीं मिल पाता। जिनके हाथ में फ्लैट सूर्य माउंट हो और सूर्य रेखा ना हो, ऐसे व्यक्ति को जीवन में यश की कमी का सामना करना पड़ सकता है। अगर हम बात करें इनके मरकरी माउंट की, आप यहाँ पर देख पाएँगे मरकरी माउंट भले ही लो सेट है, लेकिन काफ़ी उभरा हुआ। इस तरह का उठा हुआ मरकरी माउंट जीवन में बहुत अच्छी बिजनेस की समझ देता है। ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन अच्छा होता है। ऐसे व्यक्ति के कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी स्ट्रांग होते हैं और पूर्वानुमान लगाने की क्षमता ऐसे व्यक्ति की काफ़ी बेहतर होती है। यहाँ पर जो यह रेखाएँ आपको इनकी जो मरकरी लाइंस हैं इस तरह से फ्रेगमेंट में नजर आएँगी, भले ही यह रेखाएँ छोटे-छोटे टुकड़ों में ही क्यों ना हो, या व्यक्ति को काफ़ी अच्छी बिजनेस की समझ देती हैं। ऐसा व्यक्ति जीवन में अगर जॉब में भी जाता है तो वहाँ पर भी अपने स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स का इस्तेमाल करते हुए अच्छी तरक्की पा लेता है। लेकिन इस तरह की छोटी-छोटी बारीक मरकरी लाइंस का होना यह भी दर्शाता है कि व्यक्ति को डाइजेशन से जुड़ी समस्याओं का सामना करना होगा। डाइजेस्टिव सिस्टम में कुछ ना कुछ दिक्कतें ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में मिडिल एज के बाद महसूस करता है। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ हार्ट की, तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो हार्ट लाइन है कुछ इस तरह से आगे बढ़ती हुई और सीधा यह रेखा आगे बढ़कर इनके गुरु पर्वत को टच करती हुई। जब भी हृदय रेखा यहाँ पर बृहस्पति यानी गुरु पर्वत पर पहुँच जाए तो यह व्यक्ति को आदर्शवादी बनाती है। ऐसे व्यक्ति दिल के बहुत अच्छे होते हैं जिनकी हार्ट लाइन यहाँ तक पहुँच जाए। ऐसे व्यक्ति ईमानदार होते हैं, दूसरों की हेल्प करने वाले, सिंपैथेटिक स्वभाव के होते हैं और एक अच्छे दिल के मालिक होते हैं। इस रेखा में यहाँ पर कोई भी नेगेटिव चीज़ हमें नज़र नहीं आ रही, लेकिन सिवाय इन डाउनवर्ड छोटी-छोटी ब्रांचेस के, यह जो रेखाएँ हैं, छोटी ब्रांचेस आपको नजर आएँगे, इनकी वजह से जीवन में इमोशनल सेटबैक्स का सामना करना पड़ता है। और यहाँ पर भी अगर ऐसी छोटी-छोटी रेखाएँ मौजूद हों तो इनकी वजह से लेटर एज में चलकर कुछ माइनर हेल्थ इश्यूज जैसे blood pressure, thyroid, cholesterol, diabetes जैसी समस्याएँ ओल्ड एज में चलकर होने की संभावनाएँ रहेंगी। ओवरऑल हार्ट की हेल्थ में कोई भी मेजर प्रॉब्लम हमें इनकी हार्ट लाइन के जरिए नज़र नहीं आ रही। अगर हम इनकी माइंड लाइन को देखें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनकी जो माइंड लाइन है बिल्कुल स्ट्रेट है, अच्छी लंबाई में है, जिस वजह से ऐसे व्यक्ति की मेमोरी अच्छी रहती है। यह रेखा लगभग इस एरिया से शुरू होकर आपको यहाँ तक जाती हुई नजर आएगी। लेकिन आपको यहाँ पर एक चीज़ और देखने को मिलेगी कि इनकी जो माइंड लाइन है यहाँ पर आपको थोड़ी कमज़ोर नज़र आएगी और अगर हम इस रेखा की फॉर्मेशन को देखें तो आगे चलकर यह रेखा काफ़ी स्ट्रांग है। जब भी इस रेखा में आपको कुछ वीकनेस नज़र आए तो यह मेंटल हेल्थ के लिए अच्छा चिन्ह नहीं माना जाता। जिनकी मस्तिष्क रेखा बहुत ज़्यादा झुकी हुई होती है या इस तरह से बीच में आकर आपको थोड़ी शैलो नज़र आए तो ऐसे व्यक्ति को बेचैनी, एंग्जाइटी जैसी समस्याएं, स्ट्रेस जैसी समस्या का सामना भी जीवन में करना पड़ता है। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ लाइफ की तो आप यहाँ पर देख पाएंगे लाइफ लाइन काफ़ी लंबी है और बहुत ही स्मूथ लाइफ लाइन आपको इनकी हथेली में नज़र आएगी। इस लाइन का अच्छी स्थिति में होना इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति की एज लंबी रहेगी, ओवरऑल हेल्थ यहाँ पर अच्छी रहेगी और ऐसे व्यक्ति लगभग 75 से लेकर 80 तक की एज को जीवन में एंजॉय कर पाते हैं। इनके केतु पर्वत पर काफ़ी अच्छा फिश का सिंबल भी आपको बनता हुआ नजर आएगा। आपको ड्रॉ कर कर यहाँ पर दिखाना चाहूँगा इस एरिया को जो यहाँ पर यहाँ पर हमारी जीवन की रेखा खत्म होती है और भाग्य रेखा शुरू होती है, इसी एरिया को केतु का एरिया, केतु पर्वत कहा जाता है और इस एरिया पर फिश का सिंबल बनना बहुत लकी माना जाता है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की रेखाओं से एक मछली नुमा आकृति आपको यहाँ पर बनती हुई नजर आएगी। इस तरह का चिन्ह अगर यहाँ पर बने तो ऐसे व्यक्ति को जीवन में कई बार अचानक धन का लाभ होता है। ऐसे व्यक्ति को शेयर मार्केट से, लॉटरी के जरिए, इंश्योरेंस के माध्यम से और इनहेरिटेंस के जरिए यानी पुश्तैनी जमीन जायदाद के माध्यम से भी धन की प्राप्ति होने के योग बनते हैं। अगर इनके वीनस माउंट को देखा जाए तो यह एरिया आपको काफ़ी उभरा हुआ नजर आएगा। उठा हुआ शुक्र पर्वत दर्शाता है कि ऐसे व्यक्ति के जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं रहेंगी, लेकिन इस माउंट के ऊपर इस तरह की रेखाओं का होना पारिवारिक समस्याएं व्यक्ति को दे सकता है। ऐसे व्यक्ति के पारिवारिक जीवन में फैमिली से रिलेटेड कुछ ना कुछ चिंताएं ऐसे व्यक्ति को परेशान करती हैं जिनके हाथ में कुछ इस तरह की आड़ी और खड़ी रेखाएं शुक्र पर्वत पर मैश जैसी फॉर्मेशन बनाती हुई नजर आए। ओवरऑल इनका चंद्र पर्वत काफ़ी अच्छा नजर आ रहा है। चंद्र पर्वत के ऊपर किसी भी तरह का कोई नेगेटिव चिन्ह नहीं है, जिस वजह से ऐसा व्यक्ति अपनी मेंटल स्टेबिलिटी को पा लेता है। यहाँ पर इनके अंगूठे पर आपको यव का चिन्ह काफ़ी हद तक बनता हुआ नजर आएगा। यव का चिन्ह कुछ इस तरह से एक आंख जैसी आकृति को कहा जाता है जो इस एरिया में बनती है। ऐसा चिन्ह होने से व्यक्ति की सिक्स सेंस काफ़ी अच्छी होती है। आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास ऐसे व्यक्ति को हो जाता है। कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो, अपने किसी रिलेटिव या मित्र के साथ होने वाला हो तो ऐसी चीज़ों का आभास ऐसे व्यक्ति को पहले से ही हो सकता है। तो दोस्तों, ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।